हर एक के चेहरे पर एक ही बात है कि मेरी झोंपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, Ram आएंगे।
ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਿਆਰੀ Ayodhya ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ 108 ਫੁੱਟ ਫੁੱਟ ਲੰਬੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਗਰਬੱਤੀ ਹੈ, ਘੰਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਉਹ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਾਏਗੀ।
कि गत 500 वर्ष में तो हमारे पूर्वजों ने इसे टूटते हुए देखा है। हम वो भाग्यशाली हैं जो इसे बनते देख रहे हैं।
ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਅਜਿਹੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਔਰ ਕਈ ਲੋਕ ਅਜਿਹੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਪੈਦਲ ਚੱਲ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜੇ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ Ayodhya.
कईयों को देख रही हूँ पैदल मंदिर पहुँच रहे हैं, कुछ साइकिल में।
ਜੀ।
आप देखिए नेपाल से भगवान के दहेज का सामान आ रहा है, कहीं से नगाड़े आ रहे हैं, कहीं से आप देखिए धूप बत्ती आ रही है। आप देखिए प्रकृति का ऐसा सुंदर समय है कि मैंने देखा जटायुओं के झुंड भी, झुंड के झुंड भी वहां पर पहुंच रहे हैं। और हमारा जो भाव है ये ये एक हाथ से हाथ, एक भक्त और और परमात्मा, इन इन दोनों का जहाँ मिलाप होता है वहाँ पर आनंद प्रसादी होती है। गत दिनों में हमने, आप जानते हैं, फॉर्म्स भरे हैं, रेलगाड़ी के द्वारा हमने यहाँ से व्यवस्था की है कि ए, एक रेलगाड़ी से 12 से 1500 के करीब लोग जा सकेंगे, वो व्यवस्था हमारी चल रही है।
ਜੀ ਜੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਵਣਾਂਗੇ, Ram Mandir ਜਾਵਾਂਗੇ ਜ਼ਰੂਰ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਸ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਮਾਗਮ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬੀਜੇਪੀ ਔਰ ਐਸ ਆਰਐਸਐਸ ਦੇ ਇੱਕ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ।
ब्रह्मांड प्रसन्नता खुशी के साथ भारतवर्ष के साथ है। अपने ही परिवार के कुछ लोग अपने ही महोत्सव से दूरी बनाए जब बना रहे हैं तो यहाँ एक प्रश्न और भी उठता है कि देश में जहाँ करोड़ों करोड़ों हिंदू हैं, ये हिंदू आस्था को ये बहुत बड़ा इस प्रकार से इन्होंने ये ठेस पहुंचाई है कि ये जो अपने आप को सेक्युलर कह के सेक्युलर की राजनीति करते हैं और हम पर आक्षेप लगाते हैं कि हम धर्म की राजनीति करते हैं। इनसे मेरा प्रश्न है, यदि आप इतने बड़े सेक्युलर हैं तो आज करोड़ों, 110 करोड़ हिंदुओं की भावनाओं के साथ आज आपने ये जो खेल खेला है, आप ये किस प्रकार के सेक्युलर हैं?
ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਸਿੱਖਿਆ ਲੋਕ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਣ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲਿਆਉਣ।
ये बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए, जब अंतर में है Ram तो फिर कैसा संग्राम, कि जब हम Ram कहते हैं वो केवल मौखिक ना हो, वो आपका हार्दिक हो। अगर आप मनुष्य रूप में आए हैं तो आपके हृदय की मिट्टी को वो ठंडक वो उसी वर्षा से मिलती है जब आप अपने प्रभु के नाम में, गुणगान में, वो जो नेत्रों से जो दो अश्रु बह जाते हैं, उनके चरणों को प्रक्षालित करने के बाद जो ठंडक आपके हृदय को मिलती है वही आपको शांति देती है। तो ये वो समय है।
ਲੁਧਿਆਣਾ ਟਾਈਮਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਹਰਸ਼ ਕੌਰ। 22 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ Ayodhya ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰੀ ਰੌਣਕ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗੀ। Ram Mandir ਪ੍ਰਾਣ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਾ ਸਮਾਗਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਜਿਹਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਮ ਨੇ Raashi Aggarwal ਮੈਮ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਮ, ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵੀ Ram ਭਗਤ ਨੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਵੱਖਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ 22 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਉੱਥੇ?
आप देख रहे हैं चहूँ और राममयी जो आप आभा मंडल देख रहे हैं वायु वायु में। मैं पंजाब की लुधियाना क्षेत्र से गुरु गोबिंद सिंह जी का हम जयंती, आप यहाँ से कीर्तन, आप यहाँ कीर्तन देखिए वो चल रहे हैं। समागम ऐसा जहाँ भी जा रही हूँ हर एक के चेहरे पर एक ही बात है कि मेरी झोंपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, Ram आएंगे। राममयी हुई हुई है प्रकृति, पूरी राममयी हुई हुई है।
ਜੀ ਜੀ
आप ये देखिए हम उद्यान में बैठे हैं, यहाँ की पत्ती पत्ती, क्यारी क्यारी, डाली डाली यूं लग रहा है अपने समूचे, अपने पूरे यौवन के साथ, सौंदर्य के साथ वास्तव में भगवान के आगमन के यहाँ पर प्रतीक्षा में, स्वागत में खड़ी है।
ਜੀ ਜੀ, ਔਰ ਕਾਫੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਅਜਿਹੀ ਵੀਡੀਓਜ਼, ਔਰ ਕਈ ਲੋਕ ਅਜਿਹੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਪੈਦਲ ਚੱਲ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜੇ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ Ayodhya.
आपको मैं बतलाऊं, यही भक्त का भाव है। आपने देखा होगा शबरी संवारे रास्ता, हमने सुना है हमारे शुभ ग्रंथों में कि शबरी संवारे रास्ता आएंगे Ram ji। आपने उस समय देखा होगा कि बड़े-बड़े ऋषि मुनि अपनी जप तपश्चर्या के फल फलार्थ उन्हें लग रहा था शायद Ram ji हमारी कुटिया में आएंगे, पर परमात्मा ने जिनके मनः भाव सत्य हैं, सुच्चे हैं और भक्त के वश में है भगवान, तो प्रभु ने उन सभी की कुटिया आप देखिए उनको वो वहाँ उस, उस मार्ग से लांघते हुए उन्होंने शबरी की भक्ति को स्वीकारा।
ਜੀ ਜੀ
तो आज वास्तव में शबरी की भक्ति के भाव को आज वास्तव में आज परिणाम प्रसाद प्राप्त होगा।
ਜੀ
और आप देखिए ये भक्त के कईयों को देख रही हूँ पैदल मंदिर पहुँच रहे हैं, कुछ साइकिल में।
ਜੀ ਜੀ
आप देखिए नेपाल से भगवान के दहेज का सामान आ रहा है, कहीं से नगाड़े आ रहे हैं, कहीं से आप देखिए धूप बत्ती आ रही है।
ਜੀ
आप देखिए प्रकृति का ऐसा सुंदर समय है कि मैंने देखा जटायुओं के झुंड भी, झुंड के झुंड भी वहाँ पर पहुँच रहे हैं। तो ये मैं समझती हूँ कि दसों दिशाओं से परमात्मा के आगमन पर, जो त्रेता युग में जब भगवान का जन्म होने वाला था तब कहते हैं चारों दिशाएं समूचे प्रकृति अनुकूल हो गई थी।
ਹੂੰ ਜੀ
आज मुझे वैसा ही आज, आज के समय में ये त्रेता का वही समय मुझे भास हो रहा है।
ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਕਿਸ
देखिए, हम हमारे पास Ayodhya के पूजित अक्षत हैं, हम घर घर जा रहे हैं और इतना भावना इस सेवा में यूं आनंद आ रहा है कि प्रत्येक जो कदम हम श्री Ram, Ram का नाम लेकर चलते हैं, जिस घर में जाते हैं, पूजित अक्षत लोग हमें इस प्रकार से हमारा स्वागत करते हैं जैसे स्वयं Ram ji आ गए हैं।
ਜੀ।
आप ये देखिए, कुछ खाए घर के अंदर भीतर भाग कर वो अपनी रसोई घर में जो वहाँ पर उनकी सुविधा है, उपलब्ध है, उसको लेकर आते हैं।
ਹੂੰ। ਜੀ।
और जितना भी हमारी पूरी टोली रहती है जो भी, अ, सेवादारों की, उन सभी के वारे वारे जाते हैं।
ਜੀ। ਹਾਂਜੀ।
उनका प्रेम ऐसा अद्भुत, आप उसको प्राप्त करके, कल मैंने किसी को अक्षत दिया, मैं नहीं जानती उन्होंने मुझे देखा होगा, उनके हाथ में जैसे ही मैंने उन्हें अक्षत प्रदान किया, उन्होंने मेरे हाथों में जैसे पुष्प, उन्होंने, अ, मे-, मेरा जैसे वंदन पुष्पों से किया।
ਜੀ। ਹੂੰ।
तो लोगों का जो भाव है और हमारा जो भाव है, ये, ये एक हाथ से हाथ, एक भक्त और, और परमात्मा, इन, इन दोनों का जहाँ मिलाप होता है वहाँ पर आनंद प्रसादी होती है।
ਜੀ। ਹੂੰ। ਜੀ।
आज वास्तव में ये आनंद प्रसादी के साथ ये सेवा घट घट में, घट घट में जहाँ Ram है वहाँ पर, और, और कितने फ़ोन आ रहे हैं कि हमें अक्षत प्राप्त नहीं हुए।
ਹੂੰ।
लोगों की तैयारी है, अ, झुंड के झुंड तैयार हैं। हमारे भी, अ, हमने, अ, जो हमने, अ, गत दिनों में हमने, आप जानते हैं, फॉर्म्स भरे हैं, रेलगाड़ी के द्वारा हमने, अ, यहाँ से व्यवस्था की है कि ए, एक रेलगाड़ी से 12 से 1500 के करीब लोग जा सकेंगे, वो व्यवस्था हमारी चल रही है।
ਜੀ। ਜੀ, ਜੀ, ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੀ। ਹੂੰ।
आगामी दिनों में जो भी इस, जो भी फाइनल बात होगी वो आपके चैनल के माध्यम से, हमारे भाजपा कार्यकर्ताओं के माध्यम से जन जन जनमानस तक पहुंचेगा।
ਜੀ। ਜੀ।
इसके अलावा हर मंदिर में आप देखिए, अ, हमारा प्रयास है, अ, जिला स्तर पर मुझे जिम्मेदारी है, मेरी, मुझे ये सेवा दी गई है।
ਜੀ।
हर मंदिर में जो वहाँ से आप देखिए हमारा राष्ट्रीय अवकाश भी घोषित हो गया है उस दिवस को, तो वो जो वहाँ से प्रसारित होगा रामलला का प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम, प्रत्येक मंदिर को ये हमने हाथ करबद्ध, हमने, अ, हमने तो विनय की ही है, लेकिन जहाँ जहाँ भी पहुँच रही हूँ वहाँ पहले से ही कार्यक्रम वहाँ पर पहले ही सुनिश्चित है।
ਹੂੰ।
11 से 1 बजे तक प्रयास है एलईडी लगाकर आसपास के जितने भी उस क्षेत्र के निवासी हैं वो सब बैठकर देखें।
ਜੀ।
उसको देखने के पश्चात आपस में कुछ मीठा, अ, मीठा आपस में ज़रूर वहाँ कुछ मीठा प्रसाद एक दूसरे को वितरित करें, बधाई देने के बाद घर जाएं।
ਜੀ।
तो प्रयास है हर घर में, जैसे प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा है, आह्वान किया है, पाँच पाँच दिए जरूर जलाएं। लेकिन लोगों को जब हम कहते हैं कि 5 दिए अवश्य जलाइए, वो कहते हैं हमने तो, अ, अ, दीपक, अ, अनगिनत लेकर रखे हैं और द्वार द्वार, कूचे कूचे, क्यारी क्यारी, उन्होंने कहा है हम पूरा इसको प्रकाश उत्सव के रूप में मनाएंगे।
ਜੀ। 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 ਔਰ ਜਦੋਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਿਆਰੀ Ayodhya ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ 108 ਫੁੱਟ ਫੁੱਟ ਲੰਬੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਗਰਬੱਤੀ ਹੈ, ਘੰਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਉਹ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਾਏਗੀ?
अ, बिल्कुल, ये आपको, अ, ये धन्यवाद है, ये मेरा, मेरा जो पर्सनल, मेरा जो व्यक्तिगत भाव बनता है, ये आज हम बहुत ही पुण्यशाली हैं, भाग्यशाली हैं, क्योंकि गत 500 वर्ष में तो हमारे पूर्वजों ने इसे टूटते हुए देखा है।
ਜੀ।
हम वो भाग्यशाली हैं जो इसे बनते देख रहे हैं।
ਜੀ।
तो मेरा ऐसा व्यक्तिगत भावना है, निश्चित रूप से हम उन 500 वर्षों में कहीं ना कहीं Ram की भक्ति तपस्या करने वाली आत्माएं होंगी जिन्हें परमात्मा ने आज फिर हमें देह देकर आज इस इस चोले में इन सजीव नेत्रों से प्रभु ने अपने आगमन के इस प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम, इस मंदिर को बनते हुए देखने का प्रसाद फल हमें दिया है।
ਜੀ। ਜੀ। ਜੀ।
ये मेरा व्यक्तिगत भाव है।
ਜੀ।
और प्रत्येक प्रत्येक सनातनी पूरे, ये केवल सनातन, सनातन तो पुरातन है, लेकिन जो मैं, मेरा ये भाव बन रहा है, प्रत्येक प्रत्येक ब्रह्मांड का जीव जो हम सभी यहाँ पर मनुष्य योनि में आए हैं और मनुष्य योनि में आने के पश्चात आप जितना भी दिनचर्या में भाग दौड़ कर लीजिए, अपना आजीवन आप अपने हास विलास के अपने जितने मर्जी आप प्रयास कर ले, कार्यक्रम कर ले, कोशिशें कर ले, लेकिन अंत में अगर आप मनुष्य रूप में आए हैं तो आपके हृदय की मिट्टी को वो ठंडक वो उसी वर्षा से मिलती है जब आप अपने प्रभु के नाम में, गुणगान में वो जो नेत्रों से जो दो अश्रु बह जाते हैं, उनके चरणों को प्रक्षालित करने के बाद जो ठंडक आपके हृदय को मिलती है वही आपको शांति देती है।
ਜੀ। ਹੂੰ। ਜੀ। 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 ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਜੀ। ਜੀ।
तो ये वो समय है जब जन जन की पिपासा को Ram भक्ति के अश्रुओं से उनके हृदय को वो असीम शांति और सुख मिलने वाला है।
ਹੂੰ। ਜੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਵਾਲ ਇੱਕ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ, ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਉੱਥੇ Ram Mandir ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਲਈ, ਪਰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਗੁਣ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ, ਪਰ Ram ji ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅ, ਸਿੱਖਿਆ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਸਿੱਖਿਆ ਲੋਕ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਣ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲਿਆਉਣ।
ये बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए, जब अंतर में है Ram तो फिर कैसा संग्राम, अर्थात Ram केवल मुख से Ram Ram गाना तो आप जानते हैं कि जिस नाम से पत्थर तरे उससे तेरा तरना आसान है। एक तो ये भक्ति भाव की दिशा में एक बात हो गई। एक ज़रूर है आजकल के समय में देखिए बंदगी आपको तारती ही तारती है। एक ये भी है कि जब हम Ram कहते हैं वो केवल मौखिक ना हो, वो आपका हार्दिक हो और Ram का जो आचरण है, किस प्रकार के वे व्यक्ति थे, किस प्रकार मर्यादा का पालन करते थे, पुत्र रूप में कैसे थे, जब शासक हुए तो शासक रूप में कैसे थे, तो उनके उन सभी आचरणों को अपने भीतर आत्मसात करना वास्तव में मैं समझती हूँ कि इस आनंद, इस मोद को वास्तविक प्रसाद प्रदान करेगा।
ਹੂੰ। ਜੀ ਜੀ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅ, ਪ੍ਰਾਣ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਾ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ Ram Mandir ਪ੍ਰਾਣ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਾ ਸਮਾਗਮ ਘੱਟ ਹੈ ਤੇ ਸਿਆਸੀ ਅ, ਸਿਆਸਤ ਵਾਲਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਹੈ?
आ, मैं जिन्होंने आज तक Ram को काल्पनिक माना, Ram Ram का जिन्होंने सदैव विरोध किया, मुझे ऐसा मेरा व्यक्तिगत भाव है कि आज ये जो बुद्धि इस प्रकार की बन पड़ी है, तो विनाश काले विपरीत बुद्धि, एक इसमें मैं ये सूत्र दूंगी। दूसरा कि परमात्मा की श्री कृपा के बिना आपको वो विवेक भी प्राप्त नहीं होता कि आप जाकर परमात्मा के श्री चरणों में आप नतमस्तक हों। तो आज वास्तव में जो पहले जब इनके हाथ में सत्ता थी, उन्होंने तब प्रभु Ram का विरोध किया, तो आज जब परम मंगल ये जब घड़ी आई है तो वास्तव में ये अपने उन कर्मों के कारण ये जो विवेक बुद्धि उनकी इस प्रकार की विपरीत बन गई है, ये उसी कारण ये परमात्मा ने ही ऐसी विधि बनाई है, क्योंकि पत्ता पत्ता भी वो हिलाए तो हिले। तो ये बुद्धि उनकी ये विपरीत इसी इसी कारण से हुई है कि इन्होंने कभी श्री Ram के भुवनेश्वर, आपने रा, नाथ Ram नहीं नर भूपाला, भुवनेश्वर काला हुकर काला, वो इस सत्य से वंचित रह गए हैं, इसके विवेक ज्ञान से वंचित रह गए हैं। तो उसी प्रकार का उन्होंने आज आप देखिए विपरीत दिशा में चल पड़े हैं, जो कि ये विनाश काले विपरीत बुद्धि ही कहूँगी मैं।
ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਵਣਾਂਗੇ, Ram ਮੰਦਿਰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜ਼ਰੂਰ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਸ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਮਾਗਮ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬੀਜੇਪੀ ਔਰ ਆਰਐਸਐਸ ਦਾ ਇੱਕ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ।
देखिए, आज गंगा को भगीरथ भी कहा जाता है। ये तो अगर मन के संकल्प शुद्ध हैं तो प्रकृति भी आपके अनुसार, प्रकृति आपके पक्ष में परिणाम निर्णय लेती है। आज यदि इन्होंने ये सत्तर साल तक इनके पास पूरा समय था कि वो उस क्षेत्र में काम कर सकते, लेकिन जिसके संकल्प शुद्ध हैं, यदि आज परमात्मा ने उनके राज शासन में इतने बड़े पाँच सौ वर्ष की एक पिपासा को पूर्ण किया है, यहाँ पर आज उसको शांति मिल रही है, आज उस पिपासा को शांति मिल रही है, तो इस प्रकार की ये जो विरोधी, मैं विरोधी इस प्रकार की गतिविधियां वास्तव में ये बड़ी शोचनीय है और बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि ये समय ऐसा था जहां संपूर्ण विश्व ब्रह्मांड प्रसन्नता खुशी के साथ भारतवर्ष के साथ है। अपने ही परिवार के कुछ लोग अपने ही महोत्सव से दूरी बनाए जब बना रहे हैं, तो यहाँ एक प्रश्न और भी उठता है कि देश में जहाँ करोड़ों करोड़ों हिंदू हैं, ये हिंदू आस्था को ये बहुत बड़ा इस प्रकार से इन्होंने ये ठेस पहुंचाई है। और एक और प्रश्न आज मैं ये भी कहती हूँ कि ये जो अपने आप को सेक्युलर कह के सेक्युलर की राजनीति करते हैं और हम पर आक्षेप लगाते हैं कि हम धर्म की राजनीति करते हैं, इनसे मेरा प्रश्न है, यदि आप इतने बड़े सेक्युलर हैं तो आज करोड़ों 110 करोड़ हिंदुओं की भावनाओं के साथ आज आपने ये जो खेल खेला है, आप ये किस प्रकार के सेक्युलर हैं? ये बहुत बड़ा प्रश्न है।
ਔਰ ਲਾਸਟ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜੋ ਵੀ Ram ਭਗਤ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ Ayodhya ਜਾਣ ਦੀ?
आ, मैं माँ Ayodhya के चरणों में उनके आ, उनके गोद में ये जो रामलला का ये जो प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम है, मैं माँ Ayodhya से कहूँगी, माँ तेरे लाला का जन्म सुन आई रे, मैया दे दे बधाई। जो जो किस्मत का धनी, जिसके परम पुण्य जिसके एकत्रित होंगे, हे माँ Ayodhya जो तुझ तक पहुँच सके, तेरी धुरी उसके मस्तक पर श्री Ram लल मस्तक पर सजेगी और श्री Ram लला के दर्शन नेत्रों से करेंगे, उसकी हर इच्छा पूर्ण करना। जय माता दी।
ਤਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਕੁਝ ਲੋਕ ਤਾਂ ਪੈਦਲ ਨਿਕਲ ਨਿਕਲ ਵੀ ਚੁੱਕੇ ਆ Ayodhya Ram Mandir ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਲਈ। ਤਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਾਫ਼ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ Ayodhya 22 ਜਨਵਰੀ Ram Ram Mandir ਪ੍ਰਾਣ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਾ ਸਮਾਗਮ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਲਈ, ਉੱਥੇ ਪੁੱਜਣ ਲਈ, ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰਨ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ। ਹੋਰ ਦੇ ਅਪਡੇਟਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਲੁਧਿਆਣਾ ਟਾਈਮਸ, ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਬਲਵਿੰਦਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਰਸ਼ ਕੌਰ।